आइडिया वीडियो अंगनवडी के बच्चों की वालदा के लिए अस्सलामों आलेकूम आज की मिटिंग में आप सब का खैर मगदम है उम्मीद है आपको पिछले हफ़ते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा चलिए आज के काम की शुरुवात करते हैं पिछले हफ़ते की दी गई तस्वीर में कागस के गोले चिस्पा करने की वक्षीट बच्चों ने कैसे की और चूडियों का मुम्बत्ती स्टैंड इस वीडियो के बारे में आपके खयालात हमें जरूर बताएं अब साथ में लाई हुई वक्षीट हाथ में पकड़ कर फोटो लेते हैं फोटो प्रथम के नुमाइंदों को भेजते हैं तब तक हम ये वीडियो यहां रोग देते हैं चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं जिसका नाम है करके देखते हैं तमाम वाल्दा एक टायरे में बैखें दर्मियान में एक प्याले में कंचे और दूसरे प्याले में रबर बेंड रखें जो वाल्दा मकरर रवक्त के अंदर ज्याद से ज्यादा कंचे बाढ़ेगे वो पातय होगी ये सरगर्मी होने तक वीडियो यहां रोग देते हैं उमीद है ये सरगर्मी सभी वालदा ने खुशी-खुशी की होगी चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं जिसका नाम है खुश नया सीखते हैं कुट्टे के काटने से इंफेक्शन फैलने का खत्रा होता है लेकिन इनसान को सही इप्तिदाई तिब्बे इमदाद बरवक्त मिल जाए तो काफी हद तक सूरते हाल को संगीन होने से रोका जा सकता है आईए इस वीडियो से समझते हैं कि ऐसी सूरते हाल में हमें क्या करना चाहिए कुटे के काटने पर हमें क्या करना चाहिए इसे गौष से देखें और समझें कुट को किसी खत्रे में डाले बगेर मरीज़ को किसी महफूज मकाम पर ले जाएं किसी भी कुटे को पकड़ने या रोकने की कोशिश ना करें अगर मुम्किन हो तो कुटे को गोर से देखें और पहचान ले मरीज को यखनीन दिलाएं और पुर्सकून करें और फौरी तोर पर वक्ष जाया किये बगेर जखम के हर हसे को कमस कम पंद्रा मिनित तक पानी की तेजधार के नीचे साबून से धुएं यहां तक के मामूली खरोच को भी अच्छी तरह से धुएं अगर जखम में वाइरस होंगे तो वो निकल जाएंगे जखम मामूली हो या शदीद इसे साबून से कमस कम पंद्रा मिनित तक पानी की तेजधार से अच्छी तरह धुएं खुब अच्छी तरह जागाने दे कोई भी हिस्सा न छोड़े इसके बाद जखम पर कोई भी जरासम कश दवा लगाएं और मरीज को फॉरन डॉक्टर के पास ले जाएं इस फीडियो का फायदा आपको कैसे हो सकता है इसके बारे में तमाम वालदा बारी बारी गुरूप में बताएं चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएं दिये गए अश्कालों की सही जोड़ी लगाएं क्या बच्ची को इस वक्षिट को करने में खुशी मिली इस तजूर्बे को हमें जरूर बताएं आज की सरगर्मियां यहां पर खत्म होती है ऐसे ही नई मालूमात और सरगर्मियों के साथ अगले हफ़ते फिर मिलते हैं तब तक के लिए अपना और बच्चों का खयाल रखे शुक्रियां अगले हैं